ओम हरि ओम ओम सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरण्ये के गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय श्री राम। साथियों नमस्कार। साथियों, Astrologer J.k Rai के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। साथियों, यदि आप हमारे चैनल प्रथम बार उपस्थित हुए हैं अथवा हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में बेल आइकन घंटी प्रेस कर लें, जिससे आपको नई नई बातें समय से पता चलती रहें, आप उनसे अवगत होते रहें। साथियों, मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने ये चर्चा किया था कि 27 नक्षत्रों में से कौन-कौन से मूल संज्ञक नक्षत्र होते हैं, जिसको मैंने आपको मैं बताया था कि 6 मूल संज्ञक नक्षत्र होते हैं। तो उसी वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि इन नक्षत्रों में जन्म लेने के क्या फल होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो मैंने दो वीडियो में आपको अश्विनी और जो नक्षत्र होता है और मूल संज्ञक नक्षत्र और अश्लेषा नक्षत्र, इन दोनों के विषय में मैं आपसे चर्चा कर चुका हूँ। अब जो तीसरा जो मूल संज्ञक नक्षत्र आएगा वो मघा नक्षत्र होता है। तो साथियों, जिन लोगों के नाम का प्रथम अक्षर मा, मी, मु, मे, इंग्लिश में एम, तो इसमें जो जिन लोगों का जन्म हुआ है वो उनका राशि सूर्य होती है और केतु का नक्षत्र होता है ये जो है। तो इसमें जो जन्म ले, जो बच्चा लेता है बहुत ही स्पष्टवादी होता है, लेकिन जल्दी गुस्सा हो जाता है, उसके अंदर क्रोधित होने की संभावना विशेष रहती है। क्योंकि यह सूर्य से प्रभावित होता है तो सूर्य में तो ऐसे भी तेज होता है, तो उस बल, उस बच्चे में भी उस तेज की मात्रा कुछ ज़्यादा होती है और वह लेबोरियस बच्चे होते हैं, धनवान होते हैं, उद्यमी होते हैं। तो यह तो हुआ पूरे नक्षत्र के जन्म लेने का एक लब्बो-लुबाब आपको जो फल बताया। अब चारों चरण में जन्म लेने के क्या क्या फल होते हैं अलग अलग, ये आप, आप जान लीजिए। जैसे मैंने कहा कि है कि मा, मी, मु, मे, ये चार चरण हुए। तो एक नक्षत्र के चार चरण होते हैं, जैसे मैंने आप चर्चा किया था, तो चारों चरण में जन्म लेने के अलग अलग फल होते हैं। इंग्लिश में तो सिर्फ एम हो गया, लेकिन हिंदी में क्या हुआ कि मा, मी, मे, मो, इस तरह से जो नाम हुए। तो प्रथम चरण में जो जन्म होता है तो माता पिता के लिए कष्टकारी होता है और या माता पक्ष की हानि होती है। मतलब मघा के अगर प्रथम चरण में जन्म हुआ तो माता पिता के लिए कष्टकारक होता है और माता पक्ष, माता पक्ष क्या हुआ, उस बच्चे के ननिहाल पक्ष से कुछ हानि होने की संभावना बन जाती है। इसका मतलब ये संकेत मिल रहा है कि उस बच्चे के जन्म लेने से उस परिवार में मातृ पक्ष में कुछ हानि है, अथवा हानि तो होनी है, यह संकेत भी हो गया जो है कि हानि होनी है जो है।
अब दूसरे चरण में जब जन्म होगा तो पिता को परेशानी हो जाती है, पिता को कष्ट मिल जाता है। जब पिता कष्ट मिलेगा तो पूरा परिवार दुखित रहेगा, दुखी रहेगा। और तीसरे चरण में जब जन्म होता है, मघा के तीसरे चरण में जन्म हुआ, मतलब जिसका जो है राशि का नाम जो है मुंह से आया, जिस जिसका राशि का नाम मुंह से आया, उसका तीसरा चरण जन्म हुआ, तो ऐसे चरण जन्म लेना बच्चा लाभदायक होता है, आर्थिक क्षेत्र के लिए अच्छा होता है और उसके जन्म से शुभ होता है, शुभ फलदायक होता है। अब चौथे चरण में जन्म होने क्या होता है साथियों, तो विद्या, धन इत्यादि, परिवार में खुशी का वातावरण, परिवार में प्रसन्नता वातावरण, सब जगहों से सुखों का आपूर्ति, सुखों का आगमन, यह संकेत प्राप्त हो जाता है कि मघा के चतुर्थ चरण में जन्म लेने से बच्चे का, बच्चे के परिवार में सुखी का, खुशी का वातावरण बनेगा जो है। तो हमने आपको मघा नक्षत्र के चारों चरण में जन्म लेने के अलग-अलग फल आपको मैंने बताया। आशा है कि आपको ये बात अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी और आप इससे लाभ उठाएंगे। जैसा मैंने आपसे चर्चा किया था कि जन्म के सत्ताईसवें अट्ठाईसवें दिन बाद पुनः वो नक्षत्र राउंड लेके आ जाता है एक महीना में, तो उसकी विधिवत शांति करा लेनी चाहिए। और जब तक शांति न हो जाए, शास्त्र के अनुसार पिता को अपने बच्चे का मुख नहीं देखना चाहिए, देखने से हानि की मात्रा बढ़ जाती है। इसलिए आप इस सुझाव का पालन करेंगे और आने वाली परेशानियों से बचेंगे। तो उम्मीद है कि आपको यह बात अच्छी लगी होगी। अब आप हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस तरह से नई नई बातें समय से पता चलती रहें, आप उनसे अवगत होते रहें, आप उनसे लाभ उठाते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए विषय पर, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो देखने आपको बहुत बहुत धन्यवाद।